ट्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट के लिए हमारे आल इन वन यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं दोस्तो इंडिया वराम वेस्ट इंडिस की टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला शुरू हो चुका है आपको दादू से मुकाबले में भारतिय टीम के कप्तान विराट कोली ने पहले बल्ले बाजी करने का फैसला लिया पहले बले वाजी करते हैं भारतिया टीम की सलामी जोड़ी उतरी थी रोई शर्मा और शिकरदवन की दोस्ता आपको दादू रोई शर्मा ने इस मैच में एक और तूफ़ानी अर्दशा तक जड़ दिया है जहां रोई शर्मा ने इस मुकाबले में 67 रणों की धाकड़ पारी खेली थी वो भी सिर्फ 51 गेंदों में जिसमें से रोई शर्मा ने तीन तूफ़ानी चक्के और पांच तूफ़ानी चौके लगाए थे दोस्तों आपको दादू रोई शर्मा की स्तूफ़ानी पारी की बदौलत भारतिया टीम 166 रन तक पहुच पाई 5 विकिट के लुकसान पर अपने 20 और में दोस्तों आपको दादूस मुकाबले में वेस्टन डीस के गेंद बास काफी अच्छी गेंद बासी कर रहे थे इसी के चलते भारतिया टीम के पाँच बड़े विकिट बीच चले गए थे दोस्तों आपको दादूस भारतिया टीम की तरफ से सिर्फ रोई शर्मा ही ऐसे बल्ले बास बने जो सरवादिक अर्दर्शतक लगाने वाले बल्ले बास बन गए दोस्तों आपको रोई शर्मा की ये पारी कैसे लगी हमें कॉमेंट में जरू बताएं और अगर वीडियोस नई हो तो एक दिल से लाइक करें और ऐसी ग्रिट की हवरों लिए मसाँ को सब्सक्राइब करें धन्यवाद